स्वागत है दोस्तों आपका अपने YouTube channel civil on spot में। तो कैसे हैं आप सब लोग? मैं आशा करता हूं कि आप सब लोग बढ़िया होंगे और अपनी तैयारी को बड़े अच्छे तरीके से कंटिन्यू कर रहे होंगे। तो इससे पहले वाले लेक्चर में हम लोगों ने क्या देखा था, जो हम लोगों ने इंडेक्स प्रॉपर्टी स्टार्ट करी थी, तो उसमें हम लोगों ने फोर्थ नंबर की इंडेक्स प्रॉपर्टी स्टार्ट करी थी, ये थी हमारी Particle size distribution. तो Particle size distribution में मैंने आपको बताया था कि अगर हमारे पास कोई सॉइल सैंपल होता है तो उसमें क्या होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के पार्टिकल्स होते हैं। तो ये डिफरेंट डिफरेंट साइज़ के पार्टिकल्स होते हैं, अगर हम उनकी परसेंटेज देखते हैं, ठीक है, परसेंटेज देखते हैं वेरियस साइज ऑफ पार्टिकल्स की, तो ये उसमें किसी सॉइल सैंपल में, तो उसको हम लोग किससे डिटरमाइन कर सकते हैं, Particle size distribution से हम लोग उसको डिटरमाइन कर सकते हैं। तो ये चीज़ हम लोगों ने कल देखी थी। आज हम क्या देखने वाले हैं, कल मैंने आपको बताया था कि इसको करने के हमारे पास क्या रहते हैं, दो मेथड्स रहते हैं। एक हम लोग Sieve analysis से कर सकते हैं और दूसरा किससे कर सकते हैं, sedimentation analysis से कर सकते हैं। तो आज बेसिकली हम लोग जो नंबर फर्स्ट मेथड था इसका Sieve analysis, तो उसको हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो हेडिंग क्या डालेंगे यहाँ पे, यहाँ पे हेडिंग डालेंगे Sieve analysis. क्या क्या देखने वाले हैं, Sieve analysis हम देखने वाले हैं आज, Sieve analysis. तो Sieve analysis में बेसिकली आज हम लोग क्या डिस्कस करने वाले हैं यहाँ पे, अगर आपको याद होगा तो कल मैंने आपको बताया था कि जो Sieve analysis होता है ये किसके लिए होता है, हमारा लार्ज साइज पार्टिकल्स के लिए होता है। किसके लिए होता है हमारा, तो क्या होते हैं हमारे लार्ज साइज पार्टिकल्स होते हैं। लार्ज साइज पार्टिकल्स के लिए हम लोग क्या करते हैं, Sieve analysis करते हैं। अब इसमें हम लोग बेसिकली क्या क्या चीज़ें यूज़ करते हैं, तो इसमें जो हम लोग ऑपरेटर्स को यूज़ करते हैं वो कौन सा होता है हमारा, सबसे पहले ऑपरेटर्स की अगर मैं बात करता हूँ तो ऑपरेटर्स कौन सा यूज़ होता है, ऑपरेटर्स यूज़ होता है इसमें सीव। अब ये सीव क्या होती है, ये बेसिकली क्या होती है, छाननी होती है। आप सर ने, आप सभी ने जैसे अपने घरों में छाननी वगैरह देखते हैं, जिससे हम लोग क्या करते हैं, जो हमारा आटा वगैरह रहता है उसको हम लोग सीव करते हैं। ऐसी ही जो बच्चे साइल की लैब में गए होंगे उन्होंने वहाँ पे एक छाननी टाइप की देखी होगी। उसमें क्या होता है, किससे बनी होती है वो अगर हम बात करते हैं तो उसमें क्या होता है, वायर मैश होती है, उससे ये बनी होती है। तो ये सीव किससे बनी होती है, ये मेड होती है वायर मैश से। क्या होता है, वो वायर मैश से ये बनी होती है। वायर का क्या हो रहा है, जाला बुना होता है, तो उससे जो क्या बनती है हमारी सी बनती है। अगर मैं इसको दिखाना चाहूँ आपको तो ये कुछ इस टाइप की दिखती है। ड्राइंग्स हमारी इतनी अच्छी नहीं है, फिर भी हम ट्राई कर रहे हैं यहाँ पे।
ये कुछ इस टाइप की होती है। तो आप सभी ने ये अपनी लैब्स वगैरह में देखी होगी, जब आपने एनालिसिस करा होगा तो वहाँ पे देखा होगा ये क्या एक सीब है हमारी, ठीक है। इससे हम लोग क्या करते हैं, Sieve analysis के टेस्ट परफॉर्म करते हैं। तो बहुत सारी सीप्स होती हैं हमारी, डिफरेंट डिफरेंट साइज़ की सीप्स होती हैं। तो अब आपके माइंड में डाउट ये आएगा कि इसके साइज़ का कैसे पता चलता है हमें, ठीक है। मैंने बोला कि डिफरेंट साइज़ की सीप्स होती हैं हमारे पास, तो इसके साइज़ का कैसे पता चलेगा हमें, ये ये आपके माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए कि कैसे पता चलेगा। अब इसके लिए क्या हुआ, इसमें इसके इस साइज़ का कैसे साइज़ का क्वेश्चन जो मैंने आपको अभी पुट करा यहाँ पे, आपके माइंड में भी आया होगा कि ये सीप्स हैं, ये तो डिफरेंट डिफरेंट साइज़ की होगी, तो इसका साइज़ कैसे तय होता है। तो इसलिए यहाँ पे क्या होता है, आईएस कोड इंटरफेयर करता है, आईएस कोड। तो आईएस कोड क्या बोलता है, सीप का साइज कैसे पता चलेगा, यो इसमें क्या है, स्क्वायर है, स्क्वायर बने हुए हैं, ठीक है। कहाँ बने हुए हैं स्क्वायर, ये देख सकते हो आप, ये क्या है, स्क्वायर है। यो मतलब सीप में क्या बने रहते हैं, स्क्वायर बने रहते हैं। ये क्या है, एक स्क्वायर है, जैसे ये क्या बना हुआ है, स्क्वायर बना हुआ है। तो इन जो स्क्वायर है, ये इनकी जो ओपनिंग है, ठीक है, ये जो स्क्वायर है, इनकी जो ओपनिंग है, ये क्या रिप्रेजेंट करती है, ये साइज को रिप्रेजेंट करती है, रिप्रेजेंट साइज इन इसमें एम एम आर माइक्रोन। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, इसका साइज किसमें एम एम या माइक्रोन में हो सकता है। एग्जाम्पल के तौर पे अगर मैं बोलूँ यहाँ पे कि ये ये ऊपर की सीव है, ये 4.75 mm की सीव है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये यहाँ पे जो स्क्वायर है, इसकी जो ओपनिंग है, ये स्क्वायर की जो ओपनिंग है ये कितनी है, 4.75 mm है। इसलिए मैं क्या कहूँगा कि ये ये मेरी सीव है ये कितनी है, 4.75 mm की है। यहीं पे अगर मैं बोल दूँ ये कितनी है, 75 माइक्रोन की है, तो इसका मतलब क्या हुआ, 75 माइक्रोन को अगर mm में कन्वर्ट करें तो क्या आएगा, 75 into ten raise to power minus six metre आ जाएगा। कल मैंने आपको बताया था कि मीटर को अगर सेंटीमीटर में करते हैं तो क्या हो जाता है, मल्टीप्लाई करना पड़ता है इसको किसके साथ, ten raise to power two के साथ। और अगर इसको हमें उसमें करना होता है एम एम में तो ten raise to power minus three, तो माइनस थ्री करेंगे तो क्या आ जाएगा, zero point zero seven five M M.
जिस चीज़ कल मैंने आपको बताई थी कि अगर 75 को आपको किस में कन्वर्ट करना हो, एम एम में करना हो, तो ये कितना होता है, 0.075 एम एम होता है। तो 75 माइक्रोन की अगर मैं बोलता हूँ आपकी सीव कितने की है, 75 माइक्रोन की है, तो इसका मतलब ये जो स्क्वायर की ओपनिंग है ये कितने की है, 75 माइक्रोन की है, जहाँ इसको बोल सकते हैं 0.075 एम एम की ओपनिंग है। ये जो स्क्वायर है ना यहाँ पे जैसे ये बन रहा है, मैं इसको अलग कलर से दिखाता हूँ आपको। यहाँ पे यहाँ पे कलर चेंज नहीं हो पा रहा है, इसको मैं अलग से दिखाता हूँ, इस कलर से दिखा देता हूँ आपको। जैसे ये है, ये ओपनिंग है स्क्वायर की, ठीक है, ये ओपनिंग है स्क्वायर की, ये स्क्वायर बन रहे हैं ना बीच में, जैसे यहाँ पे क्या स्क्वायर बन रहे हैं ये। अब यहाँ पे आपको कुछ रेक्टेंगल जैसा भी दिख सकता है क्योंकि ये मैंने बनाया यहाँ पे, तो सिंपली हम लोग उन्हें प्रॉपर नहीं बना पाए हैं। जैसे ये है, ये आपका स्क्वायर दिख रहा है, तो ये सारे के सारे क्या बनाते हैं, स्क्वायर बनाती है सीव। तो ये जो स्क्वायर है इसकी जो ओपनिंग है, जैसे ये वाले की अगर मैं बात करूं तो ये अगर मैं बोलता हूँ ये 75 माइक्रोन की सीव है, तो इसका मतलब ये जो स्क्वायर है इसका साइज़ क्या होगा, इसकी जो ओपनिंग है इसका साइज़ क्या होगा, 75 माइक्रोन होगा। तो इस तरीके से हम लोग क्या देख सकते हैं, ये हम लोग साइज़ की बात करते हैं तो इस तरीके से हम लोग साइज़ को देखते हैं। तो I hope आपको ये क्लियर हो गया होगा कि जो इसका साइज़ होता है ये किस तरीके से हम लोग लेते हैं। तो अब आते हैं हम लोग इसके प्रोसीजर के ऊपर कि किस तरीके से हम लोग इसको करते हैं। तो क्या करते हैं हम लोग यहाँ पे, इसके लिए I S code कौन सा यूज़ होता है पहले ये लिख लीजिए आप, ठीक है। Sieve analysis में जो हम लोग I S code use करते हैं, कौन सा I S code use करते हैं, I S code use करते हैं हम लोग इसमें 460 1962, ठीक है। इस I S code का यूज़ किया जाता है। ये आपको अपने माइंड में क्लियर रखना है कि कौन सा I S code use होता है, 460 1962 I S code का हम लोग यूज़ करते हैं, ठीक है। अब सी सीव्स को कैसे डेजिग्नेटेड किया जाता है, पहले नंबर ये मैं आपको बता चुका हूँ, फिर से एक बार लिखवा देता हूँ यहाँ पे सीव को डेजिग्नेटेड कैसे किया जाता है। यहाँ पे मैं आपके बिल्कुल शॉर्ट नोट्स बनवा रहा हूँ, टू द पॉइंट नोट्स बन रहे हैं आपके, तो इस तरीके से अगर आप चाहें तो लिख सकते हैं डेजिग्नेटेड। डेजिग्नेटेड का मतलब क्या हो गया कि ये कौन सी सीव है, तो उसको कैसे किया जाता है, तो अभी मैंने बताया ये किसके बेसिस पे किया जाता है, साइज ऑफ स्क्वायर ओपनिंग के बेसिस पे किया जाता है, साइज ऑफ स्क्वायर ओपनिंग।
स्क्वायर ओपनिंग के ऊपर किया जाता है इसको। अब साइज ऑफ स्क्वायर, ये स्क्वायर ओपनिंग होती है, इसको हम लोग किस में लिखते हैं, या तो इसको हम लोग एम एम में बोल सकते हैं या किसमें बोल सकते हैं, माइक्रॉन में बोल सकते हैं। तो माइक्रॉन से एम एम में कैसे कर, करते कन्वर्ट करते हैं, ये चीज़ मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ, तो ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। इसमें क्या करते हैं हम लोग कि जो हमारी डिफरेंट क्या होती हैं, सीप्स होती हैं, इनको क्या करते हैं, प्लेस करते हैं एक दूसरे के ऊपर, ठीक है, किसमें, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, और उसके ऊपर क्या करते हैं, ठीक है, और जो हमारा सैंपल होता है सॉइल को, उसको टेस्ट करते हैं। क्या करते हैं, जो इनकी सीप्स होती हैं, जो सबसे टॉप वाली सीप होगी उसके ऊपर डाल लेंगे। तो क्या कहना चाह रहा हूँ बेसिकली यहाँ पे एक डायग्राम से समझाने की कोशिश करता हूँ, यहाँ पे आपको ट्राई करने की कोशिश करूँगा मैं यहाँ पे कि आपको प्रॉपर अंडरस्टैंड करा सकूँ, चीज़ों को प्रॉपर अंडरस्टैंड करा सकूँ। तो यहाँ पे पहले मैं बनाने की कोशिश करता हूँ, उसके बाद में मैं आपको चीज़ों को अंडरस्टैंड करवाऊँगा। फिर मैं एक एक चीज़ आपको एक्सप्लेन करता जाता हूँ कि क्या चीज़ मैं आपको यहाँ पे कहने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, मान लीजिए ये क्या है, मैंने आपकी सीप्स को अरेंज करा हुआ है, ठीक है, ये स-, ये सीब है, ठीक है। अब ये किस में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, सीप्स कैसे लगी हुई हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर में, डिक्रीजिंग ऑर्डर में। अब डिक्रीजिंग ऑर्डर का मतलब सबसे बड़ी सीब ऊपर होगी, उसके नीचे उससे छोटे वाली, ये सबसे बड़ी होगी, ये इससे छोटी, इस वाली से ये छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, फिर उससे छोटी, लास्ट में क्या होता है, पान लगा होता है, ठीक है, इसके बीच में कलेक्ट होता है। अब जो भी सॉइल का सैंपल है हम लोग इस पर डाल लेंगे, सॉइल का सैंपल, ठीक है, स्टार्टिंग वाली पे। इसके ऊपर हम लोग क्या करेंगे, साइज का सैंपल डाल देंगे, हमारा जो भी सॉइल है हमारी ड्राई सॉइल सैंपल इसके ऊपर डाल लेंगे। सैंपल कौन सा होगा, ड्राई। यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, एक सैंपल ले लेंगे, और सैंपल कौन सा लेंगे हम लोग यहाँ पे, सैंपल अभी मैंने आपको बता दिया, ड्राई सॉइल सैंपल लेंगे, ठीक है। अब इस सैंपल को क्या करेंगे हम लोग, सीप्स के ऊपर डालेंगे, और सीप्स को कैसे अरेंज करा हुआ है, सीप्स अरेंज करी गई हैं यहाँ पे।
सीप्स अरेंज्ड कैसे करी हैं, अरेंज इन डिक्रीजिंग, इसको बोलते हैं डिक्रीजिंग, इस तरीके से लिखते हैं डिक्रीजिंग ऑर्डर में, ठीक है। डिक्रीजिंग ऑर्डर मैंने बता दिया, ये सबसे बड़ी, इससे छोटी, उससे छोटी। मान लीजिए जैसे ये कौन सी सीब है हमारी यहाँ पे, अगर मैं एग्जांपल के तौर पे लेता हूँ तो यहाँ पे अगर हम ऐसे बोलते हैं इसको कि यो हमने यहाँ पे सीब यूज़ करी हुई है, ये जैसे मान लीजिए कितने की है, ये हमारी अगर हम 600 की मान लेते हैं, 600 माइक्रोन की है, तो ये वाली कितने की होगी, उससे छोटी होगी, 425 माइक्रोन की होगी, ये वाली उससे छोटी होगी, ये कितने की होगी हमारी, 212 माइक्रोन की होगी, ये वाली उससे छोटी होगी, ये कितने की होगी, जैसे 150 माइक्रोन की होगी, ये वाली कितने की होगी, 75 माइक्रोन की होगी। तो इस तरीके से इनका साइज़ क्या होता है, हम लोग डिक्रीज़ करते जा रहे हैं, ठीक है। तो साइज़ क्या होगा इनका, डिक्रीज़ होगा। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि जो ये हमारे हम लोगों ने जो सीब अरेंज करी रहती हैं यहाँ पे, तो ये कौन सी सीब होती हैं, डिक्रीजिंग ऑर्डर में हम लोगों ने सीब्स को अरेंज किया होता है, ठीक है। अब जो हम लोगों ने यहाँ पे सीप्स अरेंज करी हुई हैं, इसका मैंने एक चीज़ और आपको बता दी यहाँ पे कि इनका ऑर्डर डिक्रीजिंग ऑर्डर में होगा। सैंपल हम लोगों ने कहाँ पे जो टॉप वाली सीब है उसके ऊपर हम लोग डाल देते हैं। उसके बाद में हम लोग क्या करते हैं, सैंपल को डालने के बाद में क्या करेंगे, सीबिंग करेंगे। सीबिंग का क्या मतलब होता है, बेसिकली इसको छानना शुरू करेंगे, ठीक है, सीबिंग करेंगे। अब ये जो सीबिंग है ये कैसे कर सकते हैं हम लोग, ये हम लोग मैन्युअली मैन्युअली भी कर सकते हैं और मैकेनिकली भी कर सकते हैं। कैसे कर सकते हैं, मैन्युअली। मैन्युअली मतलब खुद से हम लोग कर सकते हैं। जैसे ये सारी सीप्स लगी हुई हैं और इसको क्या करेंगे, हाथों से आपने लैब में गए होंगे तो जैसे जिस तरीके से हम लोग आटे को छानना स्टार्ट करते हैं वैसे जो सैंपल है इसको छानना स्टार्ट करेंगे और इसको मैकेनिकली भी कर सकते हैं। ऐसे एक आपके पास यहाँ पे क्या होता है, इंस्ट्रूमेंट होता है लैब में, तो उसको हम लोग उसके हेल्प हेल्प से हम लोग क्या कर सकते हैं, मैकेनिकली इसको हम लोग परफॉर्म कर सकते हैं। उसमें क्या होगा, लाइट की हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, इलेक्ट्रिसिटी होगी तो उसमें जब उस मशीन को आप लोग ऑन करोगे तो वो क्या करेगी, आपके लिए क्या करेगी, सीप्स को छानना शुरू कर देगी। और ये सैंपल यहाँ से क्या आएगा, नीचे रिटेन करता जाएगा, इस सीप से इस सीप पे आएगा, यहाँ से इस सीप पे आएगा, इस सीप पे आएगा। तो ऐसे करके हमारा सैंपल क्या करता जाएगा, नीचे चलता जाएगा। और जो जो पार्टिकल्स होंगे, जो मतलब जो हमारे पार्टिकल्स होंगे, मान लीजिए जैसे ये वाली सीप्स हम लोगों ने बोल दिया कि हमारी सीप्स कितने की है, फोर्टी एम एम की है, ये ट्वेंटी की है, ये टेन की है, ठीक है, तो ये टू की है, ये वन की है, एम एम में ये सारी, ठीक है। फिर से मैं आपको समझाने के लिए लिख रहा हूँ यहाँ पे, जैसे अब यो पार्टिकल्स जिनका साइज 40 mm से ज़्यादा होगा वो क्या करेंगे, इस सीव के ऊपर रिटेन कर जाएंगे। अब जो 40 mm से छोटे होंगे वो पास कर जाएंगे और 20 mm वाली पे आ जाएंगे। अब जिनका साइज 20 mm से ज़्यादा होगा और 40 mm से कम होगा वो इस वाली सीव पे रिटेन कर जाएंगे कुछ पार्टिकल्स, और जो 20 mm से छोटे होंगे वो इस पे आ जाएंगे, 10 mm वाली सीव पे आ जाएंगे, ठीक है। अब जो 10 mm से छोटे होंगे वो 2 mm वाली पे चले जाएंगे, और जो 2 mm से छोटे होंगे वो किस पे आ जाएंगे, 1 mm पे आ जाएंगे, और जो 1 mm से छोटे होंगे तो वो जो नीचे पान लगा रहता है उसमें कलेक्ट हो जाते हैं, ठीक है। एक पैन लगा रहता है नीचे तो उसमें जाके क्या हो जाते हैं, कलेक्ट हो जाते हैं। तो इस तरीके से क्या होता है, पार्टिकल्स हमारे क्या हैं कि यो पार्टिकल्स, जैसे ये 20 mm की सीव है तो इसका साइज़ क्या होगा, 20 mm होगा। तो जो पार्टिकल का साइज 20 mm से कम होगा वो इससे क्या कर जाएंगे, पास कर जाएंगे, और जिन पार्टिकल का साइज 20 mm से ज़्यादा होगा वो उसके ऊपर क्या करेंगे, रिटेन कर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ साइज, साइज ऑफ पार्टिकल्स। ये आपके बच्चों को बहुत ज़्यादा क्वेश्चन रहता है कि पास और रिटेन का मतलब क्या होता है। Size of particles, size of particles if greater than, greater than sieve, then, then the particles retained, retained on that sieve. But if size is less than, size is less than, less than किससे, अगर if, but if the, if the size is less than sieve, but if size, ये कौन सा साइज है, किसका साइज की बात हो रही है, पार्टिकल्स के साइज की बात हो रही है यहाँ पे, ये बात ध्यान में रखिएगा। ये मैं इधर स्पेसिफाई भी कर रहा हूँ यहाँ पे, कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सीव का, बट इफ साइज जो पार्टिकल्स का is less than sieve, less than किससे, size of sieve, then passing to next sieve. इसको आप अपने हिसाब से लिख सकते हैं, ये मैंने समझाने के लिए आपको इंग्लिश लिख दी है यहाँ पे, तो आप जिस तरीके से लिखना चाहें लिख सकते हैं। यो जो बच्चों को चाहिए यहाँ से ये वाली भी चीज़ सेम चीज़ लिख सकते हैं समझने के लिए। क्या बोलना चाहा मैंने यहाँ पे एक बार फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ। Size of particle if greater than sieve, ठीक है, greater than, greater than size of sieve की बात हो रही है। ये किस सीव का क्या बोल रहा हूँ यहाँ पे, साइज जो, जो होगा, अगर हमारे जो पार्टिकल्स है उसका साइज क्या है, सीव से ज़्यादा है, ठीक है, तो पार्टिकल्स क्या करेंगे, उस सीव के ऊपर रिटेन कर जाएंगे। और अगर उसका साइज क्या है, लेस देन है सीव से पार्टिकल्स का, तो पार्टिकल्स क्या कर जाएंगे, पास कर जाएंगे नेक्स्ट सीव पे। इसी चीज़ को मैं यहाँ पे फिर से एक्सप्लेन कर देता हूँ।
जैसे ये हमारी कितने की है, दो सीप्स ले लेता हूँ यहाँ पे मैं, ठीक है। ये दो सीप्स ले लिए हम लोगों ने, ठीक है। अब यहाँ से मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये वाली सीप कितने की है, ये हमारी फोर्टी एम एम की। समझिएगा बिल्कुल अच्छे तरीके से ध्यान से। ये कितने की है, ये ट्वेंटी एम एम की है। अब इसके ऊपर मैंने डाल दिए पार्टिकल्स, ये आ गए पार्टिकल्स। अब जिन पार्टिकल का साइज क्या होगा ना, ठीक है, ये पार्टिकल इसके ऊपर रिटेन कौन से पार्टिकल करेंगे, रिटेन करेंगे यहाँ पे रिटेन्ड, जिनका साइज क्या होगा पार्टिकल्स का, ये पार्टिकल्स की बात हो रही है, ग्रेटर देन होगा किससे, फोर्टी एम एम। और यहाँ से क्या कर जाएंगे पार्टिकल्स, क्या कर जाएंगे, कुछ पार्टिकल्स क्या पास करके नीचे आ जाएंगे इसके ऊपर। तो ये जो पार्टिकल्स इसके ऊपर आए हुए हैं, ठीक है, ये कौन से हैं जो पार्टिकल्स आए हुए हैं इसके ऊपर, इनका साइज क्या है, अगर मैं बात करूं लेस देन है फोर्टी एम एम, ठीक है, इनका साइज लेस देन है फोर्टी एम एम। अब अगर इसके नीचे एक और सीब लगी होगी तो जो पार्टिकल पास कर जाएंगे तो हम बोलेंगे उन पार्टिकल का साइज क्या है, लेस देन था वो ट्वेंटी एम एम, और ये इसके ऊपर रिटेन कर गए तो वो पार्टिकल का साइज क्या है, ग्रेटर देन है ट्वेंटी एम एम से, ठीक है। तो आई होप अब आपको ये चीज़ बिल्कुल क्लियर होगी होगी जो चीज़ मैं आपको बताना चाह रहा था यहाँ पे। और अब यहाँ पे एक पॉइंट और लिखिए, ये जो मैंने आपको बताया सीबिंग करते हैं यहाँ पे पीछे, अब मैंने बताया मैन्युअली कर सकते हैं या आप कैसे मैकेनिकली कर सकते हैं। तो ये सीबिंग का टाइम, टाइमिंग कितनी रहती है, टाइम किसका, सीबिंग का कितना रहेगा हमारा, ये रहता है हमारा कितना, fifteen to ten to fifteen minutes. Ten to fifteen minutes के लिए हम लोग क्या करते हैं, सीबिंग करते हैं। ये क्या है, एटलीस्ट है, एटलीस्ट मतलब कम से कम इतनी देर तो हमें सीबिंग करनी ही करनी है, ठीक है। इसका मतलब क्या हुआ, जब ये आप पार्टिकल को छानेंगे, जो आप साइज डालेंगे तो इनको अगर आप मैन्युअली कर रहे हैं तो छानेंगे तो आपको कितनी देर तक छानना है, दस से लेके पंद्रह मिनट्स तक तो आपको ये काम करना ही करना है, ठीक है। उसके बाद में अगर हम बात करें यहाँ पे तो जो हमारे पार्टिकल्स होंगे ये क्या कर जाएंगे, रिटेन कर जाएंगे, ठीक है। सीप्स के ऊपर क्या कर जाएंगे, रिटेन कर जाएंगे, तो उनके हम लोग वेट ऑफ सॉइल को नोट कर लेंगे, ठीक है। तो weight of, weight of soil, weight of the soil friction बोल सकते हो आप उसको, ये रिटेन करेगी उसको हम बोल क्या बोल सकते हैं, सॉइल फ्रिक्शन बोलते हैं। Soil friction retained, retained over the sieve, over हर एक सीप के ऊपर, ओवर ईच सीप।
ईच सीव का मतलब क्या हुआ, जितनी भी ये सीव लगी हुई हैं इनके ऊपर जो पार्टिकल क्या कर रहे हैं, रिटेन कर रहे हैं, जो इनके ऊपर रुक रहे हैं पार्टिकल्स, तो उनका क्या कर लेंगे हम लोग, वेट कर लेंगे, ठीक है। उसको क्या कर लेंगे हम लोग, नोट डाउन कर लेंगे, ठीक है। इसकी हेल्प से हम क्या करते हैं, इसकी हेल्प से हम लोग क्या कंप्यूट करते हैं, कंप्यूट करते हैं परसेंटेज फाइनर। इसकी हेल्प से हम क्या कंप्यूट करते हैं, परसेंटेज फाइनर को कंप्यूट करते हैं, ठीक है। जो भी हमारे साइज ऑफ पार्टिकल्स हैं उसका हम लोग क्या कंप्यूट करते हैं कि जो हमारे पार्टिकल्स हैं उसका हम लोग परसेंटेज फाइनर को कंप्यूट कर लेते हैं, जो हमारे गिवन साइज ऑफ पार्टिकल्स हैं उनका, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इस टेस्ट को परफॉर्म करते हैं। तो ये जो हमारा परसेंटेज फाइनर होता है, परसेंटेज फाइनर होगा, परसेंटेज फाइनर का मतलब कितने जो हमारे पार्टिकल्स हैं जो जो पास कर जा रहे हैं, ठीक है, दूसरी सीप पे, एक सीप के ऊपर। अब मान लीजिए जैसे हमारे जो पार्टिकल्स हैं, ठीक है, अगर मैं बोलूँ यहाँ पे कि हमारी जो 40 एम एम की सीप्स है, मान लीजिए मैंने बोला कि इसके ऊपर एक भी पार्टिकल्स नहीं बचा, नील, कोई भी पार्टिकल्स इसके ऊपर नहीं बच रहा है, सारे के सारे पास कर गए यहाँ पे 20 एम एम वाले पे आ गए हैं। तो मैं बोल सकता हूँ कि जो हमारी 40 एम एम की सीव है इसका परसेंटेज फाइनर कितना होगा, इसका 100% होगा, क्योंकि इसके ऊपर से सारे के सारे पार्टिकल्स पास कर गए हैं। तो परसेंटेज फाइनर कितना होता है, 100 minus cumulative, cumulative percentage weight retained, weight retained. अब ये क्या चीज़ है, इसको मैं बताऊंगा आपको किसके साथ, एग्जाम्पल के साथ। इसकी हम लोग क्या करेंगे, एग्जाम्पल सॉल्व करेंगे। अगर आप लोग S S C J E के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसके मेंस में इसकी एक एग्जाम्पल्स आपको क्वेश्चन देखने को मिलता है, तो उसको हम लोग करेंगे कल। तो हमारी नेक्स्ट वीडियो होगी उसमें हम लोग क्या करेंगे, एग्जांपल ले लेंगे और हमारा Sieve analysis को कंप्लीट कर देंगे। फिर हमारा नेक्स्ट जो प्रोसेस है स्टेज टू, इसकी जो दूसरा जो मेथड है हमारा, ये हम लोग ने Sieve analysis देखा, टू स्टेजेस में करते हैं इसको। दूसरा कौन सा होता है हमारा sedimentation analysis, ये किसके लिए होता है, हमारे जो फाइन ग्रेन सॉइल्स होती हैं उनके लिए रहता है, तो उसके लिए हम लोग देखेंगे। Sieve analysis किसके लिए होता है, हमारा लार्ज साइज पार्टिकल्स के लिए होता है। ये चीज़ मैंने आपको ऑलरेडी कल भी बता रखी थी, एक बार फिर से मैंने आपको बता दिया यहाँ पे। तो Sieve analysis में हम लोग कल एग्जांपल देखने वाले हैं, उससे मैं बताऊंगा। बाकी की जो चीज़ें थी Sieve analysis में मैंने ऑलरेडी आपको बता रखी थी, जैसे और जो कुछ चीज़ें हैं एक्स्ट्रा जो चीज़ें हैं तो वो एक बार मैं फिर से आपको सिंपली थोड़ा सा यहाँ पे बता देता हूँ। Sieve analysis में क्या होता है, बेसिकली Sieve analysis दो टाइप की होती है। आगे एक क्या होती है, coarse sieving होती है। क्या होती है, coarse sieving. Coarse sieving को और क्या बोल सकते हैं हम लोग यहाँ पे, coarse sieving को आप बोल सकते हो ग्रेवल sieving. क्यों बोल सकते हो ग्रेवल sieving? कोई बच्चा है जो यहाँ पे ये चीज़ मुझे बताएगा?
कमेंट करके आप बता सकते हैं। तो अगर आपको नहीं पता है तो मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ इसको ग्रेवल सीविंग भी क्यों बोलते हैं। coarse sieving का कल मैंने आपको साइज़ क्या बताया था, 4.75 mm से लेके 80 mm तक बताया था ना। कहाँ तक होता है? टू एटी एम एम तक होता है। तो अगर आप ग्रेवल के साइज़ की बात करें तो ग्रेवल का साइज़ भी तो यही होता है ना, 4.75 mm से लेके 80 mm तक इसके जो डी का साइज़ होता है, ठीक है, साइज ऑफ पार्टिकल्स। तो ये चीज़ क्या है, coarse sieving में हम लोग 4.75 mm से लेके 80 mm तक के जो साइज़ होता है उसको लेते हैं। तो इसी वजह से इसको हम लोग ग्रेवल सीविंग भी बोल सकते हैं। स्टैंडर्ड साइज़ कल मैंने आपको इसके बता दिए थे। और अगर आप fine sieving करते हो, स्टैंडर्ड साइज़ तो सबको पता है ना इनके 4.75 mm, उसके बाद में मैंने कौन सा बताया था आपको कल, 40 mm बताया था, 20 mm बताया था मैंने आपको, 10 mm बताया था, ठीक है, 80 mm बताया था। तो ये क्या थे, स्टैंडर्ड साइज़ थे। fine sieving की अगर हम बात करते हैं तो fine sieving में क्या होता है हमारा, fine sieving को हम लोग क्या बोल सकते हैं, sand sieving भी बोल सकते हैं। अब sand sieving क्यों बोलते हैं, अब तो आपको डेफिनेटली इसका आंसर पता चल गया होगा क्योंकि ऊपर मैंने उसका बता दिया पहले वाले का। इसको fine sieving इसलिए बोलते हैं क्योंकि इसमें जो डी का साइज़ होता है ये कितना होता है हमारा, ये होता है हमारा 75 माइक्रोन से लेके 4.75 mm तक। जो हमारा sand का साइज़ होता है ये भी इसी के बीच में लाइक करता है, तो इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, हम लोग fine sieving भी बोल देते हैं। स्टैंडर्ड साइज़ कल मैंने इसके भी बता दिए थे आपको यहाँ पे, इसके जो स्टैंडर्ड साइज़ है मैंने बताए थे two M M, one M M, six hundred micron, four twenty five micron, उसके बाद में two hundred twelve micron, one fifty micron, उसके बाद में 75 माइक्रोन। तो ये सारे साइज़ मैंने आपको बताए थे। इसमें हम लोग क्या करते हैं बेसिकली, एक चीज़ आप इसमें ध्यान रखिएगा, जो चीज़ इंपॉर्टेंट है इसमें, तो वो क्या है हमारा, इसमें जो हम लोग सॉइल का सॉइल लेते हैं तो उसको क्या कर लेते हैं, सॉइल को वॉश कर लेते हैं। जो हमारा सॉइल सैंपल लेंगे उसको क्या करेंगे, fine sieving की बात हो रही है यहाँ पे, इसी का पॉइंट है आगे, तो इसको मैं यहाँ पे इस तरीके से कर देता हूँ। इसका मतलब इसमें क्या आगे पॉइंट्स है, तो इसको क्या कर देते हैं, सॉइल सैंपल को वॉश करते हैं पहले। वॉश क्यों करते हैं सॉइल सैंपल को, बेसिकली इसमें क्या होता है कि इसमें जो हमारा ये पार्टिकल्स होंगे, मान लीजिए जैसे हम लोगों ने sand का पार्टिकल्स लिया है, अगर हम sand को लेते हैं तो उसके ऊपर क्या लगा होगा, clay लगी होगी, silt लगी होगी। जो clay है उसकी कल आपको मैंने बताया था उसका जो साइज़ होता है वो क्या होता है, clay का, clay का साइज़ कल आपको मैंने बताया था लेस देन होता है, clay का साइज़ लेस देन होता है किससे, 2 माइक्रोन से, ठीक है। अब अगर clay का साइज, clay हो गया, silt हो गया, अगर इनका साइज इतना कम होता है तो वो sand के पार्टिकल्स के ऊपर चिपक सकता है। तो जब हम उसकी सीविंग करेंगे तो वो क्या होगा, जिस सीव के ऊपर ऑलरेडी उसको रिटेन करना चाहिए था, लेकिन वो क्या करेगा, मान लीजिए उसको जो sand का पार्टिकल्स था उसको जो जिस सीव के ऊपर रिटेन करना था उसके ऊपर रिटेन करने की बजाय वो दूसरी उससे पहले वाली सीव के ऊपर रिटेन कर जाएगा। क्यों रिटेन कर जाएगा, मान लीजिए जैसे।
यहाँ पे हम लोग सी बना रहा हूँ मैं आपके लिए समझाने के लिए। यहाँ पे मान लीजिए सैंड के पार्टिकल्स को इस सीव के ऊपर आके रिटेन करना था, ठीक है, लेकिन वो इसी सीव के ऊपर रिटेन कर गया। क्यों रिटेन कर गया? क्योंकि इन सैंड के पार्टिकल्स के साथ में क्या चिपक जाएगा, clay चिपक जाएगा, ठीक है। पार्टिकल के साथ क्या चिपक गया, जो पार्टिकल्स हैं इनके साथ क्या चिपक गया, clay एंड silt. तो clay और silt अगर इनके ऊपर चिपक गए तो उसकी वजह से क्या होगा, साइज बढ़ जाएगा इनका। तो ये क्या कर जाएंगे, ऊपर वाली सीप के साथ ही क्या कर जाएंगे, रिटेन कर जाएंगे। तो हमें जो टेस्ट रिजल्ट्स मिलेंगे वो इनएक्यूरेट मिलेंगे। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, सैंपल को वॉश कर लेते हैं, ठीक है। तो वॉश कर लेते हैं सैंपल को। तो उसको वॉश करने के बाद में हम लोग क्या करते हैं, इसको इसको हम लोग वॉश करने के बाद में पास करवा लेते हैं किसे, four point seventy five M M sieve से, और उसके बाद में हम लोग टेस्ट कैरी आउट करते हैं। इसलिए इसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है यहाँ पे, इसलिए इसको हम लोग बेड सीविंग भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, बेड सीविंग। ये इंपॉर्टेंट है आपके लिए। अगर आपको पूछा जाता है कि fine sieving को और क्या बोल सकते हो आप, तो fine sieving को आप बेड सीविंग भी बोल सकते हो। क्यों बोल सकते हो, अब आपको ये चीज़ क्लियर हो चुकी होगी कि जो हमारा clay और silt होते हैं, इसके पार्टिकल्स क्या करते हैं, sand के ऊपर चिपक जाते हैं। चिपकने की वजह से क्या होता है कि जिस सीव में इसको रिटेन करना चाहिए था उससे पहले वाली सीव के ऊपर ही रिटेन कर जाते हैं। उसकी वजह से हमारे टेस्ट रिजल्ट क्या होते हैं, इनएक्यूरेट होते हैं। इसलिए हम लोग क्या करते हैं, हमारा जो है इसकी क्या कर लेते हैं, वॉश आउट कर लेते हैं इनको बढ़िया से। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि इसके सैम, सॉइल सैंपल को क्या करते हैं, वॉश करते हैं। तो सिंपली इसको वेट सीविंग बोलते हैं। आपके लिए ये नाम काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी चीज़ें अगर आप भूल भी जाते हैं एग्जाम में तो चल जाएगा, यही एग्जाम्स आपको एग्जाम में आपको जाके पूछा जाएगा कि इसको वेट सीविंग किसको बोलते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि fine sieving को वेट सीविंग बोलते हैं, coarse sieving को नहीं बोलते हैं, ठीक है। तो इनके जो नाम है ये काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, sand sieving, fine sieving और बेड सीविंग, और इसका coarse sieving और ग्रेवल सीविंग। तो ये था हमारा सीविंग के बारे में। कल हम देखेंगे इसकी एग्जांपल्स। अगर आपको आज की क्लास अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स वगैरह के साथ भी शेयर करिए। Thank you guys.